नमस्कार मित्रों, जैसा कि History का लेक्चर हम ले रहे हैं और इसमें ये तीसरा चैप्टर है। पहला और दूसरा चैप्टर हमने डिस्कस कर चुका है। पहला चैप्टर में हमने पाषाण काल, दूसरे चैप्टर में हड़प्पा ताम्र पाषाण काल और हड़प्पा सभ्यता शुरू किया था। उसी क्रम में हड़प्पा सभ्यता का आज अर्थव्यवस्था देखेंगे, अर्थव्यवस्था, राजनीति, समाज देखेंगे। अर्थव्यवस्था मुख्यतः हड़प्पा सभ्यता की मिश्रित अर्थव्यवस्था थी। उस समय मिश्रित अर्थव्यवस्था जिसमें कृषि भी होती थी और व्यापार वाणिज्य भी होता था और पशुपालन भी होता था। कृषि में मुख्यतः रबी की फसल बोई जाती थी, सिर्फ साल में एक फसल होती थी जिसमें मुख्यतः फसल थी गेहूं, जौ, रागी, चावल। हड़प्पाकालीन सभ्यता में सिर्फ और सिर्फ एक वर्ष में एक बार कृषि होती थी, रबी की फसल की बुआई होती थी उसमें, जिसमें गेहूं, जौ, रागी और चावल। सिंचाई इस कृषि के लिए, फसल के लिए सिंचाई के लिए प्रमुख स्रोत प्राकृतिक स्रोत पर था। प्राकृतिक स्रोत मतलब कि वर्षा पर निर्भर होते थे या नदी किनारे अगर जो शहर है इस तरह तो नदियों से सिंचाई किया करते थे। लेकिन सोर्तगई और धौलावीरा से, सोर्तगई से नहर निर्माण के साक्ष्य प्राप्त हुआ और धौलावीरा से जलकुंड का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। प्राकृतिक स्रोत तो था ही, उसके साथ साथ ही ये भी मानव निर्मित भी स्रोत हम देखेंगे। उद्योग धंधे, उस समय उद्योग धंधे मुख्यतः उद्योग धंधा सूती वस्त्र उद्योग का धंधा था, मनका उद्योग था। मनका उद्योग मोती, हाथी दांत के आभूषण भी उस समय थे। कांस्य और तांबा, टीन, सोना, चांदी, इस धातुओं का भी उपयोग होता था। सोना, चांदी, पीतल, तांबा और टीन, इनके मूर्तियां बन के मूर्तियां का व्यापार होता था। और मुख्यतः इस समय व्यापार सूती वस्त्र उद्योग था। हड़प्पाकालीन सभ्यता का मुख्यतः व्यापार सूती वस्त्र उद्योग था। मनका उद्योग भी था, मनका मोती वोती के माला, हाथी दांत के आभूषण भी थे। उस समय पशुपालन में मुख्यतः बैल, बकरी, भेड़, ऊंट, ये देखेंगे, ये पशु के साथ मिले, बैल, बकरी, भेड़, ऊंट। लेकिन वर्तमान साक्ष्यों के देखें तो घोड़ा सूत कांगडोर से घोड़े की हड्डी का अवशेष प्राप्त हुए हैं। पूरे और हड़प्पाकालीन सभ्यता के जो स्थल है वहां से घोड़े का साक्ष्य नहीं मिला है, लेकिन सूत कांगडोर से हमको घोड़े की हड्डियों का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। सूत कांगडोर से घोड़ों की हड्डियों से के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ये हमने देखा अर्थव्यवस्था देखा, कृषि था, पशुपालन था और उद्योग था। इन उद्योगों के लिए सिर्फ और सिर्फ अपने यहाँ नहीं होता था, विदेशों में भी होता था, समुद्रों के रास्ते से होता था या जल मार्ग जैसे हो गया, एक तो सड़क मार्ग, स्थल मार्ग हो गया। तो उस जल मार्ग का मुख्यतः बंदरगाह जो थे अपने, तो लोथल था, भगत राव, प्रभास पाटन, नागेश्वर, बालाकोट, ये प्रमुख उस समय के हड़प्पा कालीन सभ्यता के बंदरगाह हैं। देखें लोथल, भगत राव, प्रभास पाटन, नागेश्वर, बालाकोट। स्थल तो प्रमुख दो ये था, भूमि स्थल ही था, भूमि स्थल ही था, लेकिन जल मार्ग भी था। जल मार्ग से भी व्यापार होता, व्यापार वाणिज्य होता था। जल मार्ग में बंदरगाह हमने देखा। अब देखते हैं दोस्तों उस समय का समाज कैसा था। समाज में विद्वान वर्ग था, योद्धा वर्ग था, व्यापारी वर्ग था, श्रमिक वर्ग था। मुख्यतया हड़प्पाकालीन सभ्यता में समाज चार वर्गों में विभाजित था: विद्वान वर्ग, योद्धा वर्ग, व्यापारी वर्ग, श्रमिक वर्ग। समाज मातृ सत्तात्मक था, ऐसा विद्वानों का मानना है, क्योंकि वहाँ मातृ देवी की पूजा होती थी, मातृ देवी की मूर्ति मिली है, इस वजह से हम ये मानते हैं कि समाज मातृ सत्तात्मक थी, मातृ देवी की पूजा के साक्ष्य के अनुसार हम ये कहते हैं। उस समय के समाज में मनोरंजन का साधन शतरंज का खेल खेलते थे, पासा का खेल खेलते थे, पशुओं की लड़ाई कराई जाती थी और शिकार करना, ये मुख्यतः मनोरंजन का साधन उस समय थे। शतरंज का खेल, पासा का खेल, पशुओं की लड़ाई और शिकार करना। उस समय के समाज में भी, हड़प्पाकालीन समाज में भी मित्रों, सौंदर्य प्रसाधन की वस्तुएं अस्तित्व में थी। आभूषण थे। आभूषण मुख्यतः सिर्फ और सिर्फ स्त्री नहीं, आभूषण उस समय के पुरुष भी धारण करते थे, जैसे कि मोती हो गया, हार हो गया, तो पुरुष भी आभूषण पहनते थे। काजल के साक्ष्य मिले हैं, सिंदूर, लिपस्टिक, ये साक्ष्य मिले हैं सौंदर्य प्रसाधन के। समाज सिर्फ और सिर्फ शाकाहारी नहीं था, उस समय का समाज शाकाहारी भी था, मांसाहारी भी था। चूंकि हमको मछली के अवशेष प्राप्त हुए, इसलिए हम कह सकते हैं कि मांसाहारी था। और जो शिकार करना तो वो मुख्यतः नदी किनारे होते थे, तो मछलियों का शिकार किया करते थे, मछलियों का शिकार किया करते थे। इस को लेकर कि उस समय समाज शाकाहारी भी था, मांसाहारी भी था, तो हम ये नहीं कह सकते कि कोई एक तरफ समाज नहीं झुका हुआ था कि सिर्फ और सिर्फ एक तरफ। बहुलवादी समाज था, बहुसंस्कृति, कोई एक संस्कृति नहीं थी। कई प्रकार की वह संस्कृति देखते हैं, कुछ जो वर्ग है तो शाकाहारी था, कुछ वर्ग मांसाहारी था। ये नहीं कह सकते कि सब के सब या तो मांसाहारी, सब के सब शाकाहारी, लेकिन शाकाहारी मांसाहारी दोनों साक्ष्य प्राप्त हुआ तो हम कह सकते हैं कि समाज बहुलवादी था, बहुसांस्कृतिक था। धर्म यहाँ पे जो था, धर्म हम देखेंगे मातृ देवी की उपासना होती थी, मातृ देवी की मूर्ति मिली है। शिव की उपासना होती थी, शिव की लिंग की मूर्ति मिली है। लिंग और योनि की पूजा होती थी, ये देखेंगे हड़प्पाकालीन सभ्यता में लिंग और योनि की। पशु की पूजा होती थी, वृक्ष की पूजा होती थी, पशु पूजा, वृक्ष पूजा।
हड़प्पा कालीन सभ्यता से पूजा पाठ तो देखेंगे शिव की उपासना, मातृ देवी की उपासना, लेकिन मंदिर का साक्ष्य कहीं से नहीं मिला है। हड़प्पा कालीन सभ्यता से मंदिर का साक्ष्य कहीं से भी नहीं मिला है, न ही पुजारी वर्ग का कोई साक्ष्य है। वर्ग सिर्फ और सिर्फ चार वर्ग है, विद्वान वर्ग, योद्धा, व्यापारी, श्रमिक। पुजारी उजारी उस समय नहीं हुआ करते थे, ना मंदिर थी। इस समय का समाज भूत प्रेत और जादू टोना में विश्वास रखता था, ऐसा विद्वानों का मानना है। भूत प्रेत और जादू टोना, इसका कारण मुख्यतः ये है कि यहाँ का जो समाधान की पद्धति थी, जो मृतकों का समाधान पद्धति जो थी, पूर्ण समाधान कहीं कहीं देखने को मिलता है, कहीं कहीं आंशिक समाधान देखने को मिलता है और कहीं कहीं देखने को मिलता है दाह संस्कार की पद्धति देखने को मिलती है। इस वजह से विद्वानों का मानना यह है कि उस समय के लोग भूत प्रेत या जादू टोना में विश्वास रखते होंगे। अब हम देखते हैं राजनीति। राजनीति उस समय विद्वानों में राजनीति को लेकर कोई विद्वान कहता है कि नहीं ऐसा नहीं है, कोई विद्वान कहता है जनतांत्रिक था, कोई ऐसा था, तो कुछ दो चार कथन पूछ लेता है कि इनके अनुसार कैसा राजनीति थी, इनके अनुसार और लोकप्रिय मत क्या है। हंटर कहते हैं कि उस समय जनतांत्रिक व्यवस्था थी, मतलब जो जनता चाहती थी जनता के कहने पे निर्णय लिया जाता था। कोई मतलब कि सरकारी या उस समय की ऐसी कोई संस्था नहीं थी, जनता एकत्रित होती थी, उनका जो कहना होता था वही मान्य होता था। लेकिन अर्नेस्ट मैके कहते थे प्रतिनिधि मूलक समाज था। प्रतिनिधि मूलक मतलब कि जैसे जो स्थल प्राप्त हुए हैं उस स्थल के लोग आते होंगे, और हड़प्पा मोहनजोदाड़ो या राजधानी इनके अनुसार है कि हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो राजधानी थी, तो वहाँ छोटे छोटे स्थलों के प्रतिनिधि आके वहाँ पे बातचीत किया करते हुए, लेकिन इनका भी मानना नहीं मानते हैं लोग, इनका भी कथन गलत है। स्टुअर्ट पिगट कहते हैं कि पुरोहितों का राजनीति में सत्ता में पुरोहित वर्ग का हाथ है। इनका ये कहना इस वजह से है क्योंकि वहाँ पे जो योगी की मूर्ति मिली है, इस वजह से इन्होंने स्टुअर्ट पिगट का कहना कि पुरोहित वर्ग का राजनीति में हाथ है, लेकिन इनका भी मानना सिर्फ ये कहना गलत है। सर्वमान्य ये है कि उस समय राजनीति में मुख्यतः शिल्पी एवं व्यापारी वर्ग का हाथ था, शिल्पी और व्यापारी, क्योंकि यह सभ्यता मुख्यतः व्यापार वाणिज्य और अर्थव्यवस्था में उत्कृष्ट उत्कृष्ट स्थिति में थी। इस वजह से कहा जा सकता है कि शिल्पी एवं व्यापारी राजनीति के मुख्य थे। नगर पालिका व्यवस्था का यहाँ पे अस्तित्व हमको देखने को मिलता है, नगर पालिका व्यवस्था का अस्तित्व देखने को मिलता है। तो हम ये कह सकते हैं कि राजनीति में शिल्पी एवं व्यापारियों का मुख्य हाथ है। लेकिन ये कभी कभी एग्जाम में पूछ देता है कि ये तीनों पूछे गए हैं कि हंटर के अनुसार उस समय की राजनीति कैसी थी, पिगट के अनुसार कैसी थी, ये पूछा जा सकता है। कला में हम देखेंगे उस समय के <coughs> भवन जो थे, भवन एक मंजिला भी थे, दो मंजिला, बहुमंजिला भी मिले हैं। जिस प्रकार जैसे जरूरत थी लोगों की उस हिसाब के घर बन हुआ करते थे। एक मंजिला भी घर हो सकते हैं, दो मंजिला, बहुमंजिला के भी साक्ष्य मिले हैं। मूर्ति मुख्यतः देखेंगे तांबा, पीतल और कांसे की मूर्ति मिली है। उस समय ऐसी तकनीकी व्यवस्था थी कि तांबा पीतल को पिघलाकर मूर्तियां बनाई जाती होंगी। प्रस्तर की मूर्तियां मिली है, प्रस्तर यानी पत्थर, एक प्रकार पत्थर है, उसकी भी मूर्तियां मिली है हमको। जानवर और पक्षी की भी मूर्तियां मिली हैं, जानवर और पक्षी की भी मूर्तियां मिली। कांसे की नर्तकी की मूर्ति और योगी की मूर्ति, योगी की मूर्ति और कांसे की नर्तकी। अब ये है कि ये मूर्तियां किस विधि से बनाई गई होंगी इतनी, जैसे कि हड़प्पा से जो मिली है कांसे की नर्तकी, तो इसका द्रवी मोम विधि से बनाई जाती थी। द्रव जो मोम है तो उससे उसका पहले स्ट्रक्चर बना लिया जाता था, कच्चा चिट्ठा टाइप का, फिर उसमें इनको ढाल दिया जाता था। अब हम देखेंगे मोहरे। मोहरे हड़प्पा कालीन सभ्यता में सेल खड़ी नामक एक पत्थर है, इस पत्थर की होती थी जिसका आकार वर्गाकार या आयताकार है, वर्गाकार या आयताकार। हड़प्पा कालीन सभ्यता की मोहरों की विशेषता यह थी कि वो मोहरे वर्गाकार थी और आयताकार। फारस की जो मोहरे हैं ये गोलाकार देखने को मिलती है। फारस की मोहर गोलाकार और बेलनाकार ये है मेसोपोटामिया की, मेसोपोटामिया की बेलनाकार। ये कैसे कह सकते हैं, ये हमारे यहाँ की जो हड़प्पा कालीन सभ्यता की जो <clears throat> मोहरें थी वो वहाँ पाई गई, वहाँ की मोहरें यहाँ पाई गई। तो इससे हम कह सकते हैं कि भारत की जो हड़प्पा कालीन सभ्यता थी आयताकार, फारस की गोलाकार, बेलनाकार। मेसोपोटामिया का में एक शिलालेख मिला है, शिलालेख में जिसमें व्यापार के साथ उसमें लिखे हैं कि किस किस देश के साथ व्यापार होता था। उस समय नाम उसमें लिखा है दिलमुन मगन मेलुहा, जिसका वर्तमान में विद्वानों का कहना है कि दिलमुन बहरीन होगा, मगन मकरान तट होगा, मेलुहा सिंधु, सिंधु के नाम से ये मेसोपोटामिया में साक्ष्य मिला, अभिलेख मिला, अभिलेख में जिसमें उल्लेखित है। और हम इस वजह से ये भी कह सकते हैं कि जैसे ये मोहरे होंगे, मोहरे तभी आदान प्रदान होता होगा जब व्यापार होता होगा। तो यहाँ की मोहरे वहाँ मिली, वहाँ की मोहरे यहाँ मिली है। तो ये व्यापार का मोहरों से भी हम साक्ष्य मिल सकता है, मोहरों से भी, लेकिन एक अभिलेख तो साक्ष्य यहाँ से मिला ही है। ठीक है, अब प्रश्नों की श्रृंखला दोस्तों आगे देखेंगे हम। हाँ दोस्तों, जैसा कि हमने कहा था कि प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आएंगे, प्रश्नों कुछ प्रश्न हम लिखे हैं। ये प्रश्न है UP PCS, MP PCS, IAS, यहाँ तक कि वनडे एग्जाम्स में भी रिपीट हुए हैं। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है, आइए देखते हैं, चर्चा करते हैं प्रश्न।
पहला प्रश्न है कि उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ कहाँ से हम प्राप्त होता है, कि पशुपालन का प्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है? तो पशुपालन का प्रथम साक्ष्य मध्य पाषाण से देखने को मिलता है। मध्य पाषाण काल से पशुपालन की शुरुआत मानी जाती है। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य नर्मदा घाटी से मिलता है। नर्मदा घाटी। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज, सबसे पहले दोस्तों इंसानों द्वारा सबसे पहले जौ फसल की बुआई की गई थी और सबसे पहले प्रयुक्त अनाज जौ है। जौ। हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में कहाँ से प्राप्त हुए हैं? मध्य पाषाण काल के संदर्भ में हड्डी से निर्मित आभूषण मिले हैं महदहा से। यह महदहा उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में पड़ता है। अगला प्रश्न है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ये प्रश्न बहुत बार पूछ चुका है, कंफ्यूजन करता है, क्योंकि इस प्रश्न के आंसर एक नहीं उत्तर कई मिलते हैं। अगर लहुरा देव ऑप्शन में रहेगा तो अब हम लहुरा देव टिक करेंगे, अगर लहुरा देव ऑप्शन नहीं तो मेहरगढ़ टिक करेंगे। पशुपालन कृषि का प्रथम साक्ष्य लहुरा देव, अगर जो मेहरगढ़ ऑप्शन में नहीं है लहुरा देव लिखेंगे, मेहरगढ़ अगर है मेहरगढ़ लिखेंगे। अगर प्रथम साक्ष्य कृषि की शुरुआत हुई है तो यहीं से दोस्तों पशुपालन की भी शुरुआत हुई है होगी। मेहरगढ़ से अगर सर्वप्रथम कृषि की शुरुआत हुई है तो पशुपालन की भी शुरुआत यहीं से हुई होगी, अस्थायी जीवन की। लेकिन ये ध्यान रहे कि अगर मेहरगढ़ ऑप्शन में नहीं है तो सर्वप्रथम कृषि का साक्ष्य के ऑप्शन में हम लहुरा देव करते हैं, लहुरा देव। ये कंफ्यूजन क्वेश्चन है, इसलिए हमने डिस्कस कर दिया। ये भी याद रखिएगा कि प्रथम पशुपालन का साक्ष्य मेहरगढ़ से, प्रथम अस्थायी जीवन का भी साक्ष्य। आगे देखेंगे पशुपालन का प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला। हमने देखा कि कृषि का प्रथम साक्ष्य मेहरगढ़, यहीं से पशुपालन का। अब अगर मेहरगढ़ ऑप्शन में नहीं है तब हम बागौर टिक करेंगे, बागौर। अगर मेहरगढ़ है तब हम मेहरगढ़ टिक करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि बागौर और मेहरगढ़ दोनों ऑप्शन में दे दे, ऐसा कभी नहीं होगा। अगर पशुपालन का प्रथम साक्ष्य पूछेगा तो या तो बागौर देगा या मेहरगढ़ देगा, और अगर एमपी पीसीएस में पूछता है तो आदमगढ़ देगा, क्योंकि आदमगढ़ एमपी में पड़ता है, वर्तमान होशंगाबाद जिले में आदमगढ़ पड़ता है, इसलिए एमपी पीसीएस में आदमगढ़ ऑप्शन देगा। तो पशुपालन का साक्ष्य तीनों स्थल से मेहरगढ़, बागौर, आदमगढ़, मेहरगढ़, बागौर, आदमगढ़, ये देखेंगे पशुपालन साक्ष्य। किस युग को चालकोलिथिक युग कहा जाता है? चालकोलिथिक युग दोस्तों ताम्र पाषाण को कहा जाता है। ताम्र पाषाण काल को चालकोलिथिक युग कहा जाता है। मानव द्वारा मानव द्वारा सर्वप्रथम उपयोग की जाने वाली धातु तांबा थी। उसी नाम से ताम्रपाषाण काल नाम पड़ा था। और इसी ताम्रपाषाण काल को और एक शब्द कहते हैं चालकोलिथिक युग कहते हैं। अगला देखेंगे, नवदा टोली कहाँ स्थित है? दोस्तों नवदा टोली मध्य प्रदेश में स्थित है, मध्य प्रदेश में। इसके उत्खनन करता थे, खोज करता इसके थे HD मित्रों लाइट कट गई थी, कोई बात नहीं, हम इमरजेंसी लाइट जला लिए हैं, दिख रहा होगा आप लोगों को। तो चलिए देखते हैं नवदा टोली कहाँ स्थित है। नवदा टोली दोस्तों मध्य प्रदेश में स्थित है। इसके खोज करता है HD Sankalia. HD Sankalia ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है और उम्मीद है कि आगे भी पूछा जा सकता है। राख का टीला कहाँ से प्राप्त हुआ था? राख का टीला दोस्तों संगन कल्लू से प्राप्त हुआ था। राख का टीला संगन कल्लू से प्राप्त हुआ था। अगला देखेंगे, भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका गुफाएं जो बताया था कि मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में पड़ता है। ये गुफाओं के शैल चित्र, यहाँ की गुफाओं में शैल चित्र बहुत उत्कृष्ट शैली के बनाए गए, इसके लिए फेमस है। गर्त आवास के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो दोस्तों गर्त आवास के साक्ष्य जम्मू कश्मीर के बुर्ज होम से मिले हैं। यहाँ ठंड पड़ती है, इस वजह से वहाँ के लोग गर्त बना के रहा करते थे। विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल प्राप्त हुए हैं? विंध्य क्षेत्र के लेखैया, लेखैया एक स्थान है, पूरा स्थल है, याद रखिएगा। लेखैया से सबसे ज्यादा मानव कंकाल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अब हम आइए देखते हैं कि उस समय पाषाण काल और सिंधु घाटी सभ्यता में उपयोग की जाने वाली कुल वस्तुएं हैं कि ये कहाँ से आती थी। तो देखेंगे तांबा, तांबा खेतड़ी ये राजस्थान में पड़ता है, राजस्थान में खेतड़ी एक जिला है वहाँ से, और बलूचिस्तान, तांबा खेतड़ी राजस्थान से और बलूचिस्तान से मिलता था। सीसा अफगानिस्तान से आता था, यहाँ अपने यहाँ उस समय एक ही था सिंधु घाटी सभ्यता से, तो सीसा का उत्खनन अफगानिस्तान में होता था। शिलाजीत का उत्खनन हिमालय में होता था। गोमेद, गोमेद का उत्खनन गुजरात में होता था। लाजवर्द का उत्खनन हाँ ये अफगानिस्तान में एक जगह है, तो लाजवर्द याद रखेंगे अफगानिस्तान। टिन आता था ईरान से। चांदी आता था अजमेर से, अजमेर और जवार की खदानों में से चांदी का उत्खनन होता था, ईरान अफगानिस्तान से आता था। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न है ये हर एक परीक्षा किसी ना किसी पूछे गए हैं, चाहे वो IAS हो, यूपीपीसीएस हो या एमपीपीसीएस हो, ये सब प्रश्न महत्वपूर्ण है, पूछे जा सकते हैं। आगे आने वालों में भी इन्हीं प्रश्नों से घुमा घुमा के पूछता है। जैसा कि हमने बताया था कि ये पशुपालन स्थायी जीवन का यहीं से कई बार प्रश्न घुमा देता है, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं करिएगा। आगे और फिर हम देखते हैं। हाँ तो दोस्तों प्रश्नों की श्रृंखला में हमारी ये अगली श्रृंखला है, देखते हैं।
पहले देख लेते हैं कि सैंधव सभ्यता के पतन का कारण क्या था, जिसमें कि विद्वानों का अलग अलग अपना अपना मत देते हैं। अभी तक तो इससे प्रश्न नहीं बना है, लेकिन दोस्तों हाल ही में अभी एक एग्जाम में प्रश्न पूछा गया था कि सैंधव सभ्यता के पतन का विनाश का क्या कारण है। तो ये तो ठीक है कि जैसे सब कहते हैं कि बाढ़ है या जलवायु परिवर्तन, लेकिन अब प्रश्न इस तरह से पूछ रहा है कि मतलब कि दे दे रहा नाम कि KUR Kennedy के द्वारा क्या कहा गया कि पतन के संदर्भ में गार्डन चाइल्ड द्वारा क्या कहा गया है। तो देख ले रहे हैं कि इसके 4-5 कथन है, विद्वानों के नाम देख ले रहे हैं। तो सैंधव सभ्यता के विनाश के संदर्भ में बाढ़ बताते हैं मार्शल मैके SR Rao, इनका कहना है कि सिंधु सभ्यता के विनाश का कारण बाढ़ रहा है। और गार्डन चाइल्ड मार्टिमर व्हीलर का कहना है कि सिंधु सभ्यता का विनाश आर्यों के आक्रमण से हुआ है, और आए यहाँ पे आक्रमण के युद्ध हुआ और इस वजह से विनाश हो गया है सिंधु सभ्यता का। RL Stein और अलमनानंद घोष, इनका कहना है कि सिंधु सभ्यता का विनाश जलवायु परिवर्तन के कारण हुआ है। और MR Sahni, ST Lambrick, इनका कहना है कि भूतात्विक परिवर्तन के कारण हुआ है। और KUR Kennedy का कहना है कि महामारी के कारण सिंधु सभ्यता का विनाश हुआ है। लेकिन सर्वमान्य यहाँ पे कहते हैं कि जलवायु परिवर्तन या बाढ़ को मानते हैं कि सब जलवायु परिवर्तन के कारण हुआ होगा। तो लेकिन अगर हम जलवायु परिवर्तन को माने तो जलवायु परिवर्तन ये नहीं, जलवायु परिवर्तन का मतलब ये होता है कि गर्मी में ज्यादा गर्मी पड़ने, ठंडी में ज्यादा ठंडी, बरसात में बहुत ज्यादा बाढ़ आ जाए, तो मान सकते हैं कि बाढ़ भी एक कारण है कि विनाश का कारण। लेकिन अगर हम जलवायु परिवर्तन कर देते हैं तो इसमें मतलब कि ये बाढ़ या किसी और परिवर्तन का व्यापक शब्द हो जाता है कि कुछ भी अगर जो पर्यावरण में परिवर्तन होगा तो जलवायु परिवर्तन उसका व्यापक शब्द हो जाता है। आइए कुछ प्रश्न देख ले रहे हैं। सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि ये गैर आर्य सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता कैसे हम समझते हैं? क्योंकि आर्य सभ्यता जो थी ये ग्रामीण सभ्यता थी, नगरी नहीं थी। और सिंधु घाटी सभ्यता नगरी सभ्यता थी, इस वजह से आर्य सभ्यता नहीं थी, गैर आर्य थी। आगे देखते हैं, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों का समानता किस रंग का उपयोग हुआ? हड़प्पा में जितने भी बर्तन मिले हैं उसमें लाल रंग का प्रयोग हुआ है, लाल रंग का। दोस्तों जैसे हम बताए थे कि दिखाया कि जो स्थल मिले थे, स्थल किस नदी के किनारे मिले हैं, उसके उत्खनन करता कौन है, खोज करता कौन है, तो ऐसे प्रश्न मैच में मैचिंग में पूछ दिया जाता है कि ये दयाराम साहनी जी किस जगह की खोज की है या ये स्थल किस नदी के किनारे बसा हुआ है। ऐसा मैचिंग में पूछ देता है, तीन को सही मिलान करेगा, एक को गलत दे देगा, कहेगा पहचान करिए कि इसमें कौन सा असत्य है, कौन सा गलत मिलान हुआ है। तो इसमें ये चीज हम एक प्रश्न लिए हैं, बाकी और भी इसमें कई प्रश्न बन सकते हैं, आप अपने से बना लीजिएगा। हड़प्पा है तो हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी जी ने की, हस्तिनापुर की Bibi Lal, Takshashila, John Marshall, Kaushambi, NG Majumdar.
इसमें जैसे पूछ सकता है, अगली में मिलान कीजिए, दे सकता है कि हड़प्पा किस नदी के किनारे बसा हुआ था, लोथल किस नदी के किनारे बसा हुआ था, तो ये आप लोग अपने से बना लीजिएगा। यहाँ पे देखिए कि लोथल से गोदीवाड़ा मिला, कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, धौलावीरा से हड़प्पन लिपि में 10 चिन्हों का शिलालेख मिला है, 10 चिन्हों के शिलालेख। और बनावली से मिले पक्की ईंट की बनी हुई हल की प्रतिकृति, हल की प्रतिकृति, उसकी फोटो समझ लीजिए पक्की ईंट की बनी हुई मिली है। तो ये जो वहां से कहाँ कहाँ स्थल से मिले हैं, या कि मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार मिला है, तो ये प्रश्न कई तरह से बन सकते हैं। जो स्थल है उनके नदी किनारे नाम, उनके खोजकर्ता के नाम, वहां से क्या प्राप्त हुआ है, तो इस तरह से कई प्रश्न बन सकते हैं। आइए देखते हैं हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह कौन सा स्थल था। हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह लोथल था। हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह लोथल था। दधेरी एक परवर्ती हड़प्पा पूरा स्थल है। परवर्ती हड़प्पा के बाद की परवर्ती, वो पंजाब में पड़ता है। ये पूछा गया था कि कहाँ पड़ता है। रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, हड़प्पा के समकालीन सभ्यता थी रंगपुर, ये वर्तमान समय में सौराष्ट्र में है। सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? हमने बताया था कि जब धर्म और संस्कृति के बारे में बताया थे कि सिंधु घाटी के लोग पशुपति की पूजा करते थे और मातृ पूजा करते थे, देवी माँ की। उन्नत जल व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त कहाँ से हुआ? उन्नत जल व्यवस्था का साक्ष्य धौलावीरा से प्राप्त हुआ है, यहाँ कुएं के साक्ष्य मिले हैं। नील नदी के तट की सभ्यता, नील नदी के तट पर कौन सी सभ्यता का विकास हुआ था? तो मिस्र की सभ्यता का विकास हुआ था नील नदी के एक तट पर। हड़प्पा संस्कृति की मुहरों पर किस जानवरों के अंकन मिलते हैं? तो हम देखेंगे हाथी के मिलते हैं, बैल के मिलते हैं, भेड़ के मिलते हैं। अब प्रश्न ऐसे पूछ देगा कि चार ऑप्शन दे देगा, पूछ देगा हड़प्पा संस्कृति में किस जानवर के अंकन नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि घोड़े के वहां पे कोई साक्ष्य नहीं था। हालांकि सुतकांगडोर से घोड़े की हड्डियां प्राप्त हुई है, लेकिन वहां की मुद्राओं में घोड़ा जानवर कहीं भी नहीं दिखा है। तीन मुख्य जानवर है, हाथी, बैल, भेड़। कहीं कहीं एक सींग वाले गेंडे का भी साक्ष्य प्राप्त होता है। तो दोस्तों हमने पाषाण काल, सिंधु घाटी सभ्यता की चर्चा की, प्रश्नों की चर्चा की। अब हम आगे देखेंगे वैदिक सभ्यता। मित्रों वैदिक सभ्यता से यहाँ की अपेक्षा ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, वहां से ज्यादा प्रश्न बनते हैं। अगली वीडियो में हम वैदिक सभ्यता के बारे में देखेंगे। और दोस्तों वीडियो अगर ठीक अच्छी लग रही हो, अगर कंटेंट ठीक ठाक हो तो प्लीज लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। ठीक है, बेस्ट ऑफ।